हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Whiteboard animation के बारे में, जिसको आप हैंड राइटिंग एनिमेशन भी कह सकते हो, जहां पे हैंड का इस्तेमाल करते हुए एनिमेशंस बनाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि कैसे आप Whiteboard animation को बना सकते हो अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर की मदद से। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ ऐसे तीन सॉफ्टवेयर्स के बारे में बताने वाला हूँ जिनकी मदद से आप Whiteboard animation को बना सकते हो, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख पा रहे हो। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को तीन ऐसे सॉफ्टवेयर्स के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपको विंडोज़ पे देखने को मिल जाते हैं और उनकी मदद से आप काफ़ी आसानी से Whiteboard animation को बना पाओगे। और ये Whiteboard animation काफ़ी ज़्यादा YouTube क्रिएटर्स यूज़ करते हैं क्योंकि ये ऑडियंस को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है और ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है कंपेयर टू रियलिटी। यानी कि जो वीडियो आप खुद के चेहरे से यानी फेस रिवील्ड वीडियो जो आप रिकॉर्ड करोगे उससे ज़्यादा अट्रैक्टिव ये Whiteboard animation होता है और ये काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आता है और काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड रखता है, जिससे कोई भी बात अगर आप बता रहे हो इसकी मदद से आप किसी को भी आसानी से समझा सकते हो। और ये whiteboard animation business, presentation, tutorial, advertisement, education और बहुत सारे पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है। काफ़ी सारे कंपनीज भी इसको यूज़ करते हैं क्योंकि व्यूअर्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेक्ट करते हैं इससे और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं ऐसे लोगों को देखने में। और जो भी YouTube क्रिएटर्स हैं जो कि वीडियोज़ अपलोड करते हैं अपने चैनल पे, उन लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि उनके लिए Whiteboard animation टूल्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं अगर वो ट्यूटोरियल वीडियोस या फिर एजुकेशनल वीडियोस बनाते हैं तो। तो यार वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए यार बिना ज़रा टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आ चुका हूँ मैं अपने विंडोज़ स्क्रीन पे और यहाँ पे मैं आप लोगों को उन तीन सॉफ्टवेयर्स के बारे में बताने वाला हूँ जिनकी मदद से आप काफ़ी आसानी से whiteboard animation videos create कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर सॉफ्टवेयर्स हैं जिनको क्रिएटर्स यूज़ करते हैं। तो नंबर थ्री पे जो सॉफ्टवेयर है उसका नाम है एक्सप्लेन do, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर सॉफ्टवेयर है और इसकी मदद से आप काफ़ी आसानी से एनिमेशन वीडियोज़ और Whiteboard animation videos को क्रिएट कर पाओगे। सिंपली आप लोगों को वेबसाइट पर जाना है और यहाँ पर आप पेमेंट करके सिंपली इसको डाउनलोड कर सकते हो, या फिर अगर आप चाहो तो क्रैक को भी डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो उसके बाद में आप लोगों को सिंपली यहाँ पे ओपन करना है और यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। सिंपली आप लोगों को क्रिएट प्रोजेक्ट पे जाना है और अपने प्रोजेक्ट का नाम देना है और सिंपली क्रिएट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप लोगों को प्लस के आइकॉन पे जाना है और यहाँ पे क्रिएट न्यू सीन करना है और यहाँ पे टाइमलाइन को हाइड कर देना है। अब यहाँ पे आप लोगों को ऐड थ्री डी ऑब्जेक्ट, यहाँ पे विभिन्न इमेज, स्केच इमेज और यहाँ पे टेक्स्ट भी मिलते हैं। तो स्केच इमेज में आप लोगों को काफ़ी सारे एस वी जी इमेजेस मिलते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे सिंपली एक इमेज को सिलेक्ट कर रहा हूँ और ये इमेज मतलब एक S V G image file है जो कि हर एक Whiteboard animation सॉफ्टवेयर में यूज़ होती है और यहाँ पे आप टेक्स्ट को भी ऐड कर सकते हो। तो सिंपली यहाँ पे मैं हेलो फ्रेंड्स लिख रहा हूँ जो कि मेरा यूजुअल इंट्रो है और इसको मैं यहाँ पे पोजीशन दे देता हूँ। ओके, और उसके बाद में और भी आप जो यहाँ पे स्केच वगैरह हैं, स्केच इमेजेस हैं, उनको यूज़ करके अपना Whiteboard animation बना सकते हो। सिंपली काफ़ी ज़्यादा आसान है, इंटरफेस थोड़ा सा हार्ड है लेकिन काफ़ी ज़्यादा आसान है बनाना। और यहाँ पे आप टेक्स्ट लगा सकते हो, उसको एनिमेट कर सकते हो, उसके यहाँ पे कलर्स को चेंज कर सकते हो। और इसके बाद में हम सिंपली प्रीव्यू करते हैं और यहाँ पे जो टाइमलाइन है यहाँ पे आप लोगों को टेक्स्ट को सबसे पहले एनिमेट करना होगा। एडा इफेक्ट पे जाके स्केच में यहाँ पे स्केच बाय हैंड को यहाँ पे आप लोगों को सेलेक्ट करना है, क्योंकि हमें हैंड एनिमेशन चाहिए, हैंड राइटिंग एनिमेशन चाहिए। उसके बाद में यहाँ पे आप लोगों को जो टाइमलाइन में जो इफेक्ट यानी इफेक्ट हैं उनको थोड़ा आगे पीछे कर देना है, क्योंकि वीडियो हमें स्टेप बाय स्टेप चाहिए। ओके, तो उसके बाद में ये सब करने के बाद आप लोग को सिंपली प्रीव्यू पे जाना है और जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा कमाल का Whiteboard animation आप लोगों को देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे आप लोगों को वाटरमार्क भी देखने को मिल जाएगा, इसलिए आप लोगों को इसको परचेज करना होगा। सिंपली आप लोगों को एक्सपोर्ट पे जाना और यहाँ पे आप अपने क्वालिटी वगैरह को सेलेक्ट कर सकते हो। मैं मैंने यहाँ पे यहाँ पे seven twenty P quality choose किया हुआ है जो कि स्टैंडर्ड क्वालिटी है। और यहाँ पे सारी चीज़ें आप लोगों को करने के बाद सिंपली एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद में जो सेकंड वेबसाइट है इसका नाम है इजी स्केच प्रो और ये भी काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से Whiteboard animation क्रिएट किया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल और क्रिएटर्स लोग यूज़ करते हैं। सिंपली आप लोगों को इसके वेबसाइट पे जाकर इसको भी डाउनलोड करना है, आप भी यहाँ पे अकाउंट बनाकर इसे परचेज कर सकते हो। इसका इंटरफेस आप लोग सिंपली यहाँ पे देख सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है। सिंपली आप लोग को सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पे सीन सेटिंग्स में, और यहाँ पे आप लोग को अपनी क्वालिटी को चूज़ करना है। मैं यहाँ पे स्टैंडर्ड क्वालिटी को चूज़ कर रहा हूँ। एफ पी एस का आप लोग को थर्टी कर देना है और कीप ओरिजिनल फ्रेम्स पे क्लिक करना है और सिंपली इस सेटिंग को अप्लाई कर देना है। और यहाँ पे आप लोगों को voice recorder, music settings, text और यहाँ पे स्केच इमेजेस भी मिल जाते हैं। सिंपली आप लोगों को स्केच इमेजेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे भी आप लोगों को काफ़ी सारे एस वी जी फाइल्स यानी S V G images files मिल जाते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो अपने Whiteboard animation के लिए। और यहाँ पे मैं सिंपली एक पीपल कैटेगरी का इमेज यूज़ कर रहा हूँ और जिसकी मदद से मैं यहाँ पे एक छोटा सा Whiteboard animation बनाने वाला हूँ। तो मैंने सिंपली इसको यूज़ किया और यहाँ पे मैं कैमरा सेटिंग्स को थोड़ा अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज़ कर दे रहा हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को टेक्स्ट में जाना है और यहाँ पे भी मैं उसी तरीके का टेक्स्ट लिखने वाला हूँ जो कि है हेलो फ्रेंड्स, मेरा यूजुअल इंट्रो। और उसके बाद में मैं इसमें फ़ॉन्ट ऐड कर सकता हूँ, इसका कलर्स भी ऐड कर सकता हूँ, इसका मतलब बोल्ड कर सकता हूँ, इसका साइज़ भी मैं बढ़ा सकता हूँ यहाँ पे, जो कि इसका जो यूज़र इंटरफेस है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली है, इसलिए इसको यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। इसी तरीके से आप लोगों को और भी ज़्यादा इमेजेस को यूज़ करना है और अपना Whiteboard animation बनाना है। ओके, तो मैंने एक छोटा सा एनिमेशन यहाँ पे भी बनाने की कोशिश की है। सिंपली मैं यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा एनिमेशन यहाँ पे भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है। काफ़ी सिंपल सा यूआई है और काफ़ी अच्छा एनिमेशन आप लोगों को देखने को मिल जाता है और इसको भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। सिंपली एम पी फोर में आप लोगों का यहाँ पे एक्सपोर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे मैं सिंपली इसको नाम दे रहा हूँ फर्स्ट वीडियो और सिंपली मैं सेव पे क्लिक कर रहा हूँ।
और यहाँ पे मैं export video M P four simply मैंने सेव कर दिया और यहाँ पे देख सकते हो आपका वीडियो एक्सपोर्ट होने लगा है। तो ये सॉफ्टवेयर भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल और काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है Whiteboard animation के लिए। और जो तीसरा जो सॉफ्टवेयर है उसका नाम है videoscribe, जो कि one of the best software है Whiteboard animation को क्रिएट करने के लिए। और YouTube पर लगभग सारे क्रिएटर्स इसको यूज़ करते हैं Whiteboard animation के लिए। और ये पहले एंड्रॉयड पर भी हुआ करता था, लेकिन उसको एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म से हटा दिया गया क्योंकि काफ़ी सारे लोग उसके मोड ए को यूज़ करते थे। और यहाँ पे आप लोग पीसी में भी इसका ट्रायल वर्जन को यूज़ कर सकते हो। सिंपली आप लोगों को इसको ओपन करना है, यहाँ पे प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग को इमेजेस, टेक्स्ट, म्यूजिक्स और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इसका यूआई भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेश है। और यहाँ पे आप लोगों को इमेज पे जाना है और यहाँ पे आप इसके गैलरी पे जा सकते हो। और यहाँ पे भी आप लोगों को काफ़ी अलग अलग कैटेगरी के आप लोगों को एस वी जी फाइल्स मिलते हैं, यानी इमेजेस मिलते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो। और आप लोगों ने YouTube पर काफ़ी सारे वीडियोज़ में ऐसे ही एस वी जी इमेजेस को देखा भी होगा। तो वो सब इसी सॉफ्टवेयर के हैं और इसी की मदद से आप अपने अच्छे खासे Whiteboard animation को बना सकते हो अपने किसी भी प्रोजेक्ट के लिए या फिर अपने किसी भी वीडियो के लिए। तो मैं यहाँ पे एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ इन्हीं इमेजेस और टेक्स्ट का इस्तेमाल करते हुए, और ये काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी है, जिसकी मदद से आप बना सकते हो। और यहाँ पे आप लोग फ्री ट्रायल को डाउनलोड कर सकते हो, अगर आपको ये अच्छा लगे तो आप इसको परचेज़ भी कर सकते हो। और बिना परचेज़ के आप लोगों को किसी सॉफ्टवेयर को यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इसमें वाटरमार्क आ जाता है और वाटरमार्क आने की वजह से आपका वीडियो बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखेगा। और जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी अच्छा वीडियो बन रहा है, सेम टू सेम वैसा ही जैसा आप लोगों ने एक्सपेक्ट किया था। तो इसको आप सिंपली इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हो YouTube पर, फेसबुक पर या फिर पावर पॉइंट पर। मैं सिंपली यहाँ पे गैलरी में इसको एक्सपोर्ट कर रहा हूँ स्टैंडर्ड क्वालिटी में, और यहाँ पे मैं इसको एक नाम देता हूँ Whiteboard वीडियो, और सिंपली हम इसको यहाँ पर एक्सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक्सपोर्टिंग स्टार्ट हो चुका है। तो जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे एक्सपोर्ट भी होने वाला है। तो सिंपली इसको एक्सपोर्ट होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लेता है, लेकिन काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करता है। तो बस यार आज की इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको चाहिए कि आप अपने स्मार्टफोन की मदद से Whiteboard animation कैसे कर सकते हो, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी दो वीडियोस बनाए हुए हैं, आप आई बटन पे क्लिक करके उन वीडियोस को देख सकते हो। तो बस यार आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope काफ़ी ज़्यादा नॉलेजफुल, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो रहा होगा YouTube क्रिएटर्स के लिए या फिर उन लोगों के लिए जो, जो कि अपने प्रोजेक्ट के लिए Whiteboard animation करना चाहते थे। तो बस यार आज की इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करना। और अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से ऑन कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ अपने चैनल पे। और अगर आप चाहो तो हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और हमेशा की तरह bye bye and thanks for watching.